हेलो स्टूडेंट, University News में आपका स्वागत है। अगर आप PhD करना चाहते हैं तो ये प्लेटफॉर्म आपके लिए है, क्योंकि मैं PhD से रिलेटेड अपडेट लेके आते रहता हूं। जैसे मैंने फ़िलहाल में कई यूनिवर्सिटियों के PhD के Notification पर मैंने फुल टाइम वीडियो बनाया है। तो अगर आप PhD करना चाहते हैं तो आप यहाँ से हर अपडेट आपको मिलता रहेगा। यहाँ पे सेंट्रल University, स्टेट University और जो भी नेशनल इंपॉर्टेंस की संस्थान है, मैं उस पर PhD के से रिलेटेड अपडेट लेके आता रहता हूँ। तो अगर PhD आपका अगर करना चाहते हैं तो आप University News को सब्सक्राइब कर लें ज़रूर और शेयर करें और साथ में बेल आइकन भी दबा दें ताकि कोई भी Notification हो आपको तुरंत मिले। तो चलिए चलते हैं न्यू Notification पर और दिखाते हैं आपको पूरा डिटेल्स। ये जो न्यू Notification लेके आए हैं ये एक स्टेट University है और इसका नाम है वीर माधो सिंह भंडार भंडारी उत्तराखंड टेक्निकल University. ये Dehradun में है, एक स्टेट University है जैसा कि मैंने आपको बताया। और यहाँ पे PhD का Notification जारी हुआ है और वो भी Fellowship के साथ, बीस Fellowship के साथ। तो इसी के बारे में आपको पूरा मैं डिटेल्स में बताएंगे कि किन किन सब्जेक्ट में कितना सीट निकला हुआ है। तो बिना देरी हुए चलते हैं Notification पे और दिखाते हैं आपको पूरा डिटेल्स कि डिटेल्स में क्या है। शायद ये है, यहाँ पर पहले खोल के देख लेते हैं कि इसमें क्या है। तो देखिए इम्पोर्टेंट डेट यहाँ पर दे दिया है, स्टार्ट हो गया है पंद्रह मई से और चौदह तक चलेगा यहाँ पे। और यहाँ पे ये पूरा Notification है, यहाँ पर देख लीजिए एडवर्टीज़मेंट है और PhD Notification ओपन हुआ है तेईस से चौबीस, तेईस क्या है चौबीस का Notification है जुलाई का, यही है ओपन हो रहा है यहाँ पे। तो दिखा देते हैं आपको, थोड़ा टाइम लेता है ये Notification. तो यहाँ पे PhD का Notification जारी हुआ है। यहाँ पे आपको जो भी इम्पोर्टेंट इन्फॉर्मेशन हो आप यहाँ पे देख लीजिएगा ताकि कोई भी डाउट ना हो रहे और आप ऑनलाइन यहाँ पे अप्लाई अच्छे से कर दे। देखिए ओपन हो गया है, ये एडवर्टीजमेंट है और ये वीर माधो सिंह भंडारी उत्तराखंड प्रौद्योगिकी विश्वविद्यालय Dehradun में है और इसे state former Uttarakhand technical university के नाम से जाना जाता है। यहाँ पे देख लीजिएगा। और यहाँ पे PhD Admission नोटिस जो जारी हुआ है जुलाई के लिए, सेशन के लिए जारी हुआ है। और जो उत्तराखंड टेक्निकल University है यहाँ पर ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म इनवाइट कर रहा है। जैसा कि मैंने आपको बताया था यहाँ पर बीस हज़ार Per Months Fellowship दिया जाता है, रिसर्च कम टेक्न टीचिंग Fellowship है स्कीम के तहत, लिमिटेड नंबर लेकिन है यहाँ पे अवेलेबल है सीट और यहाँ पे सब लोगों को अवेलेबल नहीं है, लेकिन लिमिटेड लोगों को, स्टूडेंट को यहाँ पे कैंडिडेट को मिलेगा Fellowship. तो देखिए इलेक्ट्रॉनिक के किन किन सब्जेक्ट में निकला हो पहले ही बता देते हैं। तो देखिए इसमें सात सब्जेक्ट है।
और लिखा है इलेक्ट्रॉनिक इंजीनियरिंग में आपको चार सीटें हैं और इसको रिजर्वेशन वाइज बांट दिया गया है। और दूसरा नंबर है computer science and engineering, computer science में है, इसमें छः सीटें निकली हुई है। और तीन नंबर पर आपको देख लीजिए इलेक्ट्रॉनिक्स एंड कम्युनिकेशन है, यहाँ पे सात सीटें हैं। और चार नंबर पर है यहाँ पे मैकेनिकल इंजीनियरिंग है, जहाँ पे पाँच सीटें हैं। और इसके अलावा देखिए सिविल इंजीनियरिंग है, जहाँ पे तीन सीटें हैं। और इसका अलावा बायोटेक्नोलॉजी है, बायोटेक्नोलॉजी है जहाँ पे एक सीटें हैं जनरल में है। और फार्मेसी में एक सीटें हैं। और यहाँ पर जो स्टार में दिया है इसका मतलब ये हुआ है, यहाँ पर लिखा हुआ है कि सीटों की जो संख्या है वो घट बढ़ सकता है, स्थिति और परिस्थितियों के अनुसार, टर्म एंड कंडीशन के अनुसार इसको घटाया बढ़ाया जा सकता है, ये लिखा हुआ है यहाँ पे। और डिटेल्स इन्फॉर्मेशन आपको वेबसाइट पर अवेलेबल है, ऐसा यहाँ पे लिखा गया है। और देखिए यहाँ पर नोटिफिकेशन जो जारी हुआ है उसमें इम्पोर्टेंट डेट आपको दे दिया है और ये भी लिखा हुआ है कि आपको फेलोशिप मिलेगा। और तेरह मई से शुरू हो गया फॉर्म अप्लाई करने का आपको। और last date online application form दो जून तक, चौदह जून तक फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। उसके बाद एडमिट कार्ड जारी होगा। आपका एंट्रेंस टेस्ट, जैसे मैंने बोला कि एंट्रेंस टेस्ट के थ्रू होगा, Dehradun में होगा, नौ जुलाई को होगा। और उसके बाद डिस्प्ले ऑफ आंसर की, उसके बाद क्वालिफाई का हो जाएगा जुलाई में ही सभी। और इंटरव्यू डेट होगा बीस आपका जुलाई का ही होगा यहाँ पे। उसके बाद अगस्त पाँच से छः अगस्त के बाद से आपका क्लास शुरू हो जाएगा कोर्स वर्क का। यही यहाँ पे इन्फॉर्मेशन है। लेकिन एप्लीकेशन फ़ी कितना लगेगा यहाँ पर कोई जिक्र नहीं है। तो फॉर्म अप्लाई करने से पहले आप रजिस्ट्रेशन कीजिएगा। मैंने बहुत जगह देखा, कहीं कुछ दिखाई नहीं दिया कि यहाँ पे एप्लीकेशन फ़ी कितना है, तो आप इसे चेक कर लें अप्लाई करने से पहले। मैंने इसे बहुत जगह पर देखा, देखिए मैंने यहाँ पर देखा, जैसे गाइडलाइन में है, यहाँ पे अवेलेबल नहीं है गाइडलाइन। और ये है PhD थीसिस वाला है, थीसिस का ये सब है। तो यहाँ पे कहीं पे शो नहीं कर रहा है कि कितना फ़ी लगेगा, इसमें भी नहीं दिया है। तो इसे एक बार चेक कर लीजिएगा फॉर्म अप्लाई करना से, लेकिन हालांकि ज़्यादा इसमें नहीं होगा। जैसे ही आप ऑनलाइन फॉर्म अप्लाई करने जाइएगा, वहाँ पे जब से पेमेंट का आएगा तो वहाँ पर शो करेगा कि आपका कितना एप्लीकेशन फ़ी लगेगा। तो ये रहा शॉर्ट में इन्फॉर्मेशन, आपको कैसा लगा ज़रूर बताइएगा। इस तरह के अपडेट के लिए आप देखते रहिए University News, और अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें। मिलते हैं एक इसी तरह के नए अपडेट के साथ, तब तक देखते रहिए आप university news. Thank you watching again.